नमस्कार, कैसे हैं आप सभी लोग? बढ़िया हैं। ज्योतिष शास्त्र, अंक विज्ञान आपने देखा है, सुना है, समझा है, लेकिन इस संसार में बहुत सारी संख्याएं अलग-अलग धर्मों में बहुत पवित्र और शुभ मानी गई हैं। हम अपने धर्म की बात करते हैं, सनातन। आखिर मंत्र में 108 को ही क्यों लिया गया या 101? कोई कारण होगा नहीं कि 108 बार पढ़ लो। आखिर किसी आ, हम किसी को दक्षिणा या कोई दान देते हैं, 11,101, फला 1101, आखिर ये हम जो अंक को निर्धारित क्यों किए हुए हैं? 105, 110, 125 भी दे सकते हैं, एक क्यों लगा देते हैं? इस विषय पे आप सभी लोगों ने बहुत सारी वीडियो देखी, लेकिन इन्हीं अंकों में एक ऐसा अंक है, उस अंक को अगर आप अपने जन्म तिथि के टोटल मूलांक के साथ जोड़ देते, यानी उसको कैलकुलेट कर लेते हैं, उसके बाद जो अंक बनता है, जैसे किसी का जन्म 5/2/2002 को हुआ, तो 5 2 यानी 5 2 7, 2002, 7 के बाद 8 9, फिर 2 10 11, टोटल अंक कितना हुआ? 11। अब इसमें वो कौन सा चमत्कारी अंक है जिसे जोड़ने पर एक और चमत्कार होगा? ये एक रहस्य है। यूट्यूब पर बड़े-बड़े विद्वान पड़े हैं, मैं तो उनकी सराहना करता हूं कि वो अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन ये बहुत ही गुप्त चीज है, किसी ने नहीं बताया। जैसे नहीं बताया, मैंने बताया कि 5/2/2002 का व्यक्ति का जन्म है, इसमें सिर्फ एक संख्या, वह है 7 यानी 7 जोड़ दीजिए। ऐसे आपकी कोई जन्मतिथि उसको टोटल कहिए, यानी मूल अंक में 7 जोड़ दो। जिस प्रकार 11 अंक आया, 11 में मैंने 7 को जोड़ दिया तो कितनी हो गई? 18। 18 हुई। अब 8 और 1 9, उसका भी हमने मूलांक कर लिया, टोटल कितना बचा? 9 अंक बचा। तो आपको क्या करना है, सुबह उठकर, ध्यान रखिएगा, प्रातःकाल उठकर आप अपना नाम किसी भगवान का, किसी भी देवी देवता या किसी अन्य का नाम नहीं लेना, सिर्फ आप अपना नाम जिस नाम से सबसे ज्यादा संबोधित किए जाते हैं। अब कुछ लोग कहेंगे गुरुजी स्कूल वाला नाम कि घर पे जो बुलाते हैं वो नाम, कि पेपर में जो लिखा है नाम, कई नाम भी आजकल हो रहे हैं। जिस नाम से आपको बुलाया अधिकतर लोग जानते हों उसी नाम को पुकारे जाने वाला नाम, उसको आप अपने मूल अंक के साथ सेवन को जोड़कर, सेवन जोड़ने के बाद जो मूल अंक बनता है, जैसे इसका नौ बना, सुबह उठकर आप बासी मुंह, ब्रश नहीं करना, ध्यान रख लो, वॉशरूम में जाइए, शीशा लगा रहता है, मिरर, उसमें अपने चेहरे को देखते हुए, अपने चेहरे की दोनों आईज को यानी आई कांटेक्ट करते हुए, आप उनकी पुतलियों को देखते हुए अपना नाम जो मूल अंक बना, जैसे हमने बताया कि पांच दो दो हजार दो वाले का जो बना उसका टोटल बन गया नौ। तो नौ बार वो अपना नाम, जैसे रमेंद्र नाम है या उसका नाम सुरेश है, तो वो नौ बार सुरेश उठो जगो तुम्हारा भाग्योदय हो रहा है, रमेश उठो जगो तुम्हारा भाग्योदय हो रहा है, रमेश उठो तुम्हारा भाग्योदय हो रहा है, यानी उसको आंख को देखते हुए आपको नौ बार डेली करना है। मैं इस बात का खुला चैलेंज देता हूं, दिन का कोई महत्व नहीं है कि गुरुजी, ये भी सवाल आएगा कमेंट में कि गुरुजी किस दिन से करें, जब भी जागो तभी सवेरा। आज वीडियो देख रहे हैं कल से करिए, कल देख रहे हैं परसों से करिए। ध्यान है बासी मुंह करना है। जब नौ बार ये बोल लें उसके बाद आप अपना <clears throat> फ्रेश होइए, जो आपका नित्य कर्म है वो करिए। चालीस दिन में आप देखेंगे कि आप जीरो से हीरो बनना चालू हो गए हैं। आपके घर का, आपके परिवार का, आपका अड़ोसी, आपका पड़ोसी अगर कोई परेशान है तो उसको ये सलाह जरूर दें, उसको ये उपचार जरूर बताएं। साथ ही बताएं हमारा चैनल देखें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। और अगर आपके रहते आपका भाई दुखी है, आपका पड़ोसी दुखी है, तो ये मानवता नहीं है। पड़ोसी भी उसी योग्य होना चाहिए। अपनी निगाह में अगर कोई प्राणी दुखी है और उसे आप अनदेखा कर रहे हो, आप सक्षम हैं उसकी मदद करने में, तो हेल्प करना चाहिए। यही सच्ची पूजा है, सच्चा तीर्थ है, बाकी संसार में कुछ नहीं है। इस प्रयोग को जब आप 40 दिन करेंगे, इसमें किसी प्रकार का परहेज नहीं है। आप जब ऐसा करेंगे, आप देखेंगे 40 दिन के अंदर आपका भाग्य उदय ऐसा चमकेगा, ऐसा चमकेगा जिसे आप देखकर दंग रह जाएंगे। अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आपसे निवेदन है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करें। साथ ही हमारा शॉर्ट्स चैनल जिसका लिंक हर वीडियो के टॉप में आपको मिल जाएगा और अबाउट में भी मिल जाएगा, साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगा। Instagram पे भी हम हैं, हर हफ्ते सवालों जवाबों आपके प्रश्न रहते हैं, हमारे उत्तर रहते हैं। Instagram पे हम प्रश्नोत्तरी का भी कार्यक्रम चला रहे हैं, उसमें भी आपका स्वागत है।
आपको किसी प्रकार की अन्य समस्या हो, सुबह नौ से शाम को पांच बजे के बीच आप कॉल कर सकते हैं। रविवार को अवकाश रहता है। बाकी हम मंगल कामना करते हैं कि आपने अपना कीमती समय निकाला हमारे लिए और हमारे इस कार्यक्रम में आप बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं और सहयोग करें, उसके लिए हृदय से धन्यवाद। जय सीताराम, हर हर महादेव।